आप रुपए पूरा देते हैं लेकिन प्रोडक्ट मिल जाता है नकली गुस्सा तो ज़रूर आता होगा और आना भी ज़रूरी है कुछ भी लीजे ओरीजनल लीजे कारण कि आप नकली लेने के लिए पेमेंट ठोड़ी न करते हैं और फिर नकली कुछ भी हो वो आपको नुकसान ही पहुचाता है या फिर जिस उद्देश से आपने लिया है वो पूरा नहीं करता है जरा सोचिए आपने गलिती से नकली ब्यूटी प्रड़क्ट ले लिया तो क्या होगा ये आपकी काया को सबारेगा नहीं बलकी बिगाड ही देगा खान-पान का डुप्लिकेट या मिलावती समान ले लिया क्या होगा होगा ये कि आपकी सेहत को नाश करने लगेगा और दबाईया नकली मिल गई तो रोग को खत्म क्या खाग करेगा और बढ़ा ही देगा नकली कहिए या ड्यूप्लिकेट इसे बनाने और बेचने वालों का बहुत बड़ा सिंडिकेट पूरे देश में है भारत ही रही दुनिया भर के देशों में ये डर्टी बिजनस है ऐसे लोगों से निपटना असली बनाने वाली कंपनियों के लिए बड़ी चुनौती होती है ब्राइंड सिक्योरिटी टॉप प्रायोरिटी होती है सतर्क सजग नहीं रहेंगे तो कंस्यूमर्स का भरोसा डिगने लगता है अब बात बिहार की कारण कुछ भी हो कसुरवार कोई भी हो पर सच है कि नकली बनाने वाले बिहार को बड़ा बाजार मानते है आसानी से यहां बहुत कुछ खप और बिग भी जाता है एक्सपायर्ट दबाओं को री पैकेजिंग कर बेच दिया जाता है लड़ता तो सिस्टम भी है लेकिन छेद बहुत है बैमानों की कमी कहा है और कोई दूसरा इन नकल्चियों के खिलाफ लड़ने को आगे आता है तो पूरा सिंडिकेट उसे दुश्मन मान लेता है तिग्रम पर तिग्रम कर उसे निप्टाने में लग जाता है लेकिन इन सबों के बीच ही बिहार का एक ऐसा शक्स है जो नकली बनाने बेचने वालों से लगातार लड़ता है बैमान रोड ब्लॉकर लगा कर डिस्टर्ब करने की कोशिश करते हैं पर वो दरता नहीं है और इस शक्स का नाम है मुस्तिफा हुसेन नकल्चियों से लड़ने की ताकत मुस्तिफा को अपने महरूम पिता सैयद मंजर हुसेन से मिली है जैसा वे स्वेम बताते हैं मुस्तिफा ने नकालों के खिलाफ लड़ने की जब ठानी तो पहले सबों ने कहा यह क्या करने जा रहे हूं इन सबों का तुमसे कुछ न हो पाएगा लेकिन मुस्तिफा ने निगेटिव सोचने वालों की कभी फिक्र नहीं की और परिनाम यह निकला कि आज नकालों के खिलाफ लड़ने वालों में मुस्तिफा की पहचान देश भर में है मुस्तिफा ने Brand Protection Services Private Limited के नाम से अपनी कमपनी बनाई जिसकी सेवा आज देश की ही नहीं दुनिया की कई बड़ी मल्टिनेशनल कमपनियां ले रही है मुस्तिफा की तीम कभी देश के इस हिसे में तो कभी देश के उस हिसे में नकली बेचने बनाने वालों के ठिकानों पर रेड मारती रहती है नकालों का ठिकाना तलाशना कोई बच्चों का खेल नहीं होता इसके लिए Brand Services की टीम को बाजार दर बाजार की रेकी करनी होती है फिर सब कुछ कन्फर्म हो जाए तो प्रसाशन की मदद से आगे बढ़ना होता है मुस्तफा कहते हैं कि लोगों का भरोसा इतना बड़ा है कि Brand Services के मुबाइल नमबर 7257-88-0318 और 777-6595-2883 पर लगातार duplicate products की manufacturing और sales के बारे में inputs मिलते रहते हैं मुस्तफा कहते हैं कि उनके कारियों को कई सतरों पर सराहा गया है लेकिन ऐसा भी नहीं है कि तकलीफे नहीं मिलती जब नकली बाजार का organized nexus disturb होता है तो उसे आर्थिक नुकसान भी पहुंसता है ऐसे में वो उल्टे अपने नकली कारोबार को भविश्य में भी जारी रखने को सिस्टम में शामिल कुछ गंदी मचलियों के बूते फसाने फासने की कोशिश करते हैं पर मेरी लडाई जारी रहती है विश्वासिस का कि जीत तो सत्य की ही होती है बाचीत में मुस्तिफा कहते हैं कि अब उनका इरादा और मजबूत हुआ है अपने को ब्रांट सर्विसस से अलग कर उसे और मजबूत हातों में सौपने की खुशी है पिता ने सीख दी थी कि दूसरों की खुशी में अपने को खुश देखना सो जिन्हें जरूरत है उनकी मदद में लगने का फैसला किया हूँ सोशल सर्विसस में मन रमने लगा है कोरोना काल में जरूरत मंदों की सेवा कर जो अनुभूती मिली है वह एक्स्प्लेन नहीं कर सकता आगे की जिन्दगी भी सबों का भला करने में लगा हूँ खुदा में खुआहिश मंद हूँ लाइफ सिटीज की देस्क रिपोर्ट खुदा